ममता बैनोर जी से लेकर राहूल गांधी तक सब अपना अपना दाव चल रहे हैं लेकिन सब की नजरें विपक्ष की तरफ से सर्व माने पी-म कैंडिडेट घोशे थोने पर टिकी हैं बंगाल में तीसरी बार चुनाओ जीतने के बाद ममता बैनोर जी ने विपक्षी पाटियों से सलसले में बात चीच शुरू कर दी है इसके पहले शुरत पवार दिल्ली आकट कुछ इसी तरका खेल कर गये थी राहूल गांधी तो जमाने से पी-म इन्वेटिंग है लेकिन दिल्चस्प यह है कि ममता बैनोर जी के दिल्ली पहुँचते ही संजरावत ने ऐसा सुर्रा छोडा कि ममता बैनोर जी का सारा मजा ही करकिरा कर दिया संजरावत ने कहा कि महराश्टर के सीम उद्धो ठाकरी देश का नर्तित्तो करने के लिए बेहतोरी नेता है अब सवाल यह है कि विपक्ष की तरफ से ऐसा कौन सा चहरा होगा जिस पर सभी पार्टिया एक मत हो जाए फिलाल रेस में ममता बैनोर जी खुद को आगे मान कर चल रही है लेकिन कल तक ममता बैनोर जी का गुणगान करने वाले संजरावत ने उद्धो ठाकरे के नाम को आगे क्यो बढ़ाया विपक्ष की सियासत का एक चहरा संजरावत के बयान के पीछे छुपा हो सकता है खिलेश या फिर मायावती भी शामिल हो जाएं लेकिन मिशन पीम इन वेटिंग पर निकली ममता बैनोर जी पूरे ताम जाम किसांद दिल लिया चुकी है संभव है उनकी पहली मुलाकाद पीम से हो राष्टपती डामनात कोविट से ममता बैनोर जी के मिलने का कारे करम है त्रणमुल कॉंग्रेस की प्रमुख 2024 के लोग सभाचुनाओं से पहले राष्ट्रेस तरपर बड़ी भूमे का निभाने की तयारी में है पश्चुम बंगाल में लगातार तीसरी बार सत्ता पर काबिज होने वाली ममता बैनोर जी का विधान सभाचुनाओं में जीत दर्ज करने के बाद या पहला दिल्ली दौरा है बैनोर जी का कॉंग्रेस अध्यक्ष्टोनिया गांधी के अलावा कमलनाथ, आनन्द शर्मा और अभिशेक मनुस सिंधवी समेथ अन्य कॉंग्रेसी निताओं से मुलाकात का भी कारिकरम है संसद के मौनसुन सत्र की दरान दिल्ली दौरे पर पहुची ममता बैनोर जी अन्य पक्षवी दलों की नीताओं से भी मुलाकात कर सकती है इससे पहले ममता बैनोर जी ने कहा था कि प्रधान मंत्री ने उन्हें इस सब्ताह मुलाकात का समय दिया है हाला कि बैनोजी ने प्रधान मंत्री के साथ प्रस्तावित बैठक का विवरेंट साजा करने से इंकार कर दिया था त्रिनमुल कॉंग्रेस के सूत्रों ने कहा कि 26 से 30 जुलाई के दौरान ममता बैनोजी संसद भी जा सकती है Bureau Report, News of India